आज मैं आपको उत्राखन की राश्थानी देहरादून के पांच ऐसे जगाओं के बारे में बताने वाले हूँ जिससे देहरादून जाने के बाद आपको कभी भी मिस नहीं करना चाहिए तो चलिए जानते हैं देहरादून के टॉप फाइफ टूरिस्पेसिस फर्स्ट रोबर्स केव को लोग गुच्चो पानी के नाम से भी जानते हैं रोबर्स केव एक अंग्रीजी शब्द है जिसका हिंदी अर्ड डाकू की गुफा है इस गुफा के अंदर कुछ जर्णा भी है जो पहाडों से निकलते हुए चटानों के अंदर से आता है दूसरा स्थान लच्छी वाला नेचर पार्क एक जंगल की बीच में स्धित है जहां कमोहल बिलकुल शांत रहता है और इस पार्क में आपको शांती और आसपास के खुपसुरत नजारे देखने को मिलेगा तीसरा स्थान है मालसी डियर पार्क मालसी डियर पार्क को देहरादून जूब के नाम से भी जाना जाता है मालसी डियर पार्क में हिरन, खरगोश, कच्छुआ, अजगर, तोता, मोर और एक तेंदुआ भी मौजूद है इस पार्क में कुछ adventure, activity के साथ-साथ मचली का एक aquarium भी मौजूद है जिसमें कई तरह के अलग-अलग रंग की मचलियां भी देखने को मिल सकता है चौता स्थान है शयसदारा जितना ही खूपसूरत शयसदारा है उतना ही बहतरीन इसका सफर भी है सफर में इसकी खूपसूरती को अपनी आखों से देख सकते है और आपको यहां की खास बात और बता दू यहां स्नान करने से स्किन रो खुचली जैसी प्रॉब्लम भी दूर हो जाती है आखरी स्थान है तपकेश्वर टेंपल अगर अब देरादून आ रहे हैं और तपकेश्वर नहीं गए तो आपका ट्रिप अधूरा माना जाएगा इस मंदिर का हिंदू पौरानिक महत्व जुड़ा हुआ है यहां भगवान शिव स्वें प्रकट हुए थे तो अगर आप देरादून आए हैं तो इन जगाओं को जरूर बिसित करें